अज सुप्रीम कोट की साज जजों की बेंचने बहुत आई तिहा सिख फैंसला दिया है और साज जजों ने एकमत होके कहा है कि सांसदों और विधायकों के द्वारा पैसा लेके सवाल पूछना पैसा लेके भासर देना और पैसा लेके राजसभा के चुनाओं में ओड देना या लोगसभा में पैसा लेकर ओड देना ये पूरी तरीके से भरष्टाचार माना जाएगा करप्शन का केस माना जाएगा और ब्राइबरी के अंतरगत इसमें मुकदमा दर्ज होगा मामला पहले भी आ चुका है जब नर्सिम राओ सरकार अल्पमत में थी उस समय नोटों की गड़ियां लहराई गई थी और वो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट तक आया लेकिन उस समय सुप्रीम कोर्ट में जब पांच जजों में से तीन जजों ने ये कहा कि चुकिस जो नोटों की गड़ियां लहराई गई है जो कैस हुआ है कैस का लेंदेन हुआ है वो पार्लियामेंट में हुआ है इसलिए ऐसे लोगों खिलाब मुकदमा नहीं चलेगा उस समय भी दो जजों ने कहा था कि नहीं नोटों अगर पैसा लेंदेन हुआ है चाहे वो संसद में हुआ या विरहान सभा में मुकदमा चलना चाहिए लेकिन दो जज कम हुए माइनाटी थे तीन जज मेजॉर्टी थे तो उसके बाद से आज सक लग जितने भी ऐसे केस आए कभी भी संसद विदाय के खिलाब मुकदमा दर्ज नहीं हुआ अब आज साथ जजों की बेंच ने एक मत से कह दिया है कि कोई भी संसद अगर पैसा लेके सवाल पूचता है संसद में पैसा लेके संसद में या पैसा लेके संसद में ओटिंग करता है तो उसको कोई इम्यूनिटी नहीं रहेगी कोई विशेसादिकार नहीं रहेगा उसके खिलाब मुकदमा चलेगा इसी तरीके से कोई विधायक पैसा लेके सवाल पूछेगा, पैसा लेके राज सभा में ओटिंग करेगा, पैसा लेके विधान सभा में ओटिंग करेगा, या पैसा लेके किसी के पक्ष में कोई स्पीस देगा, तो उसके खिलाब भी ब्राइबरी का मुकदमा चलेगा, जैसे तसिलदार या पेसकार या हवलदार थानेदार के खिलाब मुकदमा चलता है वैसे ही MLMP के खिलाब भी चलेगा MLMP के जो immunity है उसके लिए सुप्रिम कोट ने कहा है जो संविधान में सांसद और विधाय के विशेसाधिकार दिया हुआ है वो अच्छी स्पीच देने के लिए बन दिया हुआ है वो free speech के लिए दिया हुआ है वो संसद और विधान समा में जनहित के मुद्दे उठाने के लिए दिया हुआ है वो भरष्टाचार करने के लिए नहीं दिया हुआ है लेकिन उस सम्मिधान के प्रावधान का जो उनको विसेसादिकार दिया हुआ था उसका अभी तक गलत उपयोग होता रहा महुआ मित्रा के केस में यह हुआ कि महुआ मित्रा का जब केस यह प्रूब हो गया कि उन्होंने पैसा लेके सवाल पूछा है तो उनको सस्पेंड तो कर दिया गया उनकी सरस्ता को सरस्ता चली गई लेकिन महुआ मित्रा के खिलाफ क्रिमिनल केस नहीं सुरू हुआ महुआ मित्रा के खिलाफ ब्राइबरी वाला मुकदमा दर्ज नहीं हुआ अब इस फैंसले के बाद महुआ मुत्रा के खिलाफ ब्राइबरी का मुकदमा भी चलेगा या सीता सोरेन जो सीबू सोरेन के परिवार की थी जो ये सुप्रीम कोट तक मामला आया था उसमें सीता सोरेन ने पैसा लिया राजसाभा चुनाओं में ओड देने के लिए लेकिन बाद में जब पकड़ी गई तो उन्होंने अपना विसेसाधिकार का हवाला दिया तो अब उनका भी जो मुकदमा है वो कोट में जाएगा और उनके खिलाफ रश्टाचार का जो मुकदमा है उसमें विसेसाधिकार का जो उनकी ढाल थी वो अब खतम हो चुकी है मेरा ये मानना है कि लोग तंतर के लिए बहुत अच्छा हुआ है सुप्रीम कोट ने ये भी कहा है कि MLMP के द्वारा पैसा लेना ये डेमोक्रेसी के लिए पोईजन के समान है डेमोक्रेसी के लिए कैंसर के समान है इस पे रोक लगाना बहुत ज़रूरी है और अब अच्छी बात ही है कि सांसुदों विधायकों के लिए पुरे देस में MLMP कोट बनी हुई है साड़े तीन सो से ज़्यादा सांसुदों विधायकों को सजा भी हो चुकी है आजम खां को ही, अब्दुल्ला आजम को ही, मुखतार अंसारी को ही, अतीक अहमत को ही, असरफ अहमत को ही तो साड़े तीन सो सांसुदों विधायकों को सजा हो चुकी है लेकिन जो bribery वाला केस था वो चलता नहीं था इस फैंसले के बाद bribery का केस भी चलेगा और bribery का केस भी MLMP कोट में ट्रांसफर हो जाएगा तो साल भर के अंदर इसका भी फैंसला होना सुरू हो जाएगा मुझे पुरा विश्वास है आने वाले टाइम में सांसद और विधायक पैसा लेके सवाल पूछने पैसा लेके स्भीस देने और पैसा लेके ओटिंग करने से पहले सौ बार सोचेंगे क्योंकि अब सुप्रीम कोट ने उनके खिलाब मुकदमे का रास्ता खोल दिया है